नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। हम आ चुके हैं देश और दुनिया की एक और नई खबर के साथ। अगर आप डिफेंस, मिलिट्री, फॉरेन पॉलिसी और फाइनेंस से जुड़ी हुई खबरों में इंटरेस्टेड है तो हम लाएंगे आपके लिए हर रोज एक नई खबर। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। पाकिस्तान के मंत्री की भारत पर परमाणु हमले की धमकी, जाने दोनों देशों के पास कितनी एटमी ताकत है। पाकिस्तान के रेल मंत्री Sekh Rashid Ahmad ने एक बार फिर से भारत के साथ परमाणु युद्ध की बात कही है। वे पहले भी कई बार ऐसी धमकियां दे चुके हैं। अगर भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया तो पाकिस्तान पारंपरिक जंग नहीं, सीधे परमाणु हमला करेगा। ये कहा है पाकिस्तान के रेल मंत्री Sekh Rashid Ahmad ने। पाकिस्तान के रेल मंत्री ने यह भी कहा है कि पाकिस्तान के हथियार एकदम तैयार है। अगर आंकड़ों पर नजर डालें तो आप पाएंगे कि भारत और पाकिस्तान के परमाणु हथियार के जखीरे में ज्यादा अंतर नहीं है। भारत जहां प्लूटोनियम आधारित Atom bomb बनाता है, वहीं पाकिस्तान यूरेनियम आधारित Atom bomb बनाता है। भारत और पाकिस्तान पर की गई एटॉमिक हथियारों की रिसर्च पर नजर डालते हैं और जानते हैं कि किस देश के पास है कितने एटॉमिक हथियार। भारत ने अपना पहला न्यूक्लियर टेस्ट 1974 में किया था, लेकिन 1998 में पोखरण टेस्ट के बाद खजाना भरने की प्रक्रिया शुरू हुई। भारत ने अब तक सिर्फ 3 परमाणु परीक्षण किए हैं। भारत की तीनों सेनाओं ने अपने बेड़े में एटॉमिक हथियारों को शामिल कर रखा है और अनुमानित है कि भारत के पास लगभग 150 से ज्यादा परमाणु हथियार है। भारत और पाकिस्तान दोनों बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल और समंदर में कुछ ऐसे हथियार विकसित कर रहे हैं जिससे सीधा-सीधा एटॉमिक अटैक किया जा सके। पाकिस्तान ने भी भारत के पीछे-पीछे मई 1998 में परमाणु परीक्षण को अंजाम दिया। उसके पास अभी 160 से ज्यादा परमाणु हथियार है। अनुमान है कि वह अगले 10 वर्षों तक परमाणु हथियारों की संख्या बढ़ाता रहेगा। पाकिस्तान के परमाणु हथियार प्लूटोनियम और यूरेनियम आधारित परमाणु हथियार है। पाकिस्तान एक रणनीति के तहत अपने परमाणु हथियारों की क्षमता को बढ़ा रहा है। इंडियन एयरफोर्स के पास परमाणु क्षमता वाले इतने विमान हैं कि वे किसी भी वक्त पाकिस्तान का नामो निशान मिटा सकते हैं। इंडियन एयरफोर्स के मिराज 2000H को न्यूक्लियर ग्रेविटी बम के लिए सर्टिफाई किया गया है, जबकि जैगुआर IS fighter बम को भी ले जाने में काबिल माना जाता है। भारत ने हाल में ही फ्रांस से राफेल एयरक्राफ्ट की डील की है और राफेल एटॉमिक हथियारों से लैस है जो किसी भी वक्त, किसी भी जगह, किसी पे भी परमाणु हमला कर सकते हैं। वहीं अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की वायुसेना में मिराज 3 और मिराज 5 एयरक्राफ्ट है जो न्यूक्लियर डिलीवरी में काबिल माने जाते हैं। वहीं पाकिस्तान के F-16 विमानों को भी इसका रोल दिए जाने की बात कही जाती है, लेकिन इसे लेकर अभी स्थिति साफ नहीं हुई है। भारत और पाकिस्तान दोनों में से कोई भी एनपीटी का हिस्सा नहीं है। एनपीटी की अगर हम बात करें तो परमाणु अप्रसार संधि है, यानी कि परमाणु बम का इस्तेमाल ना करने की एक संधि। अमेरिका ने पहली बार जुलाई 1945 में परमाणु टेस्ट किया था और अगस्त में जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर हमला भी किया था। इसके बाद धीरे धीरे सोवियत यूनियन, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन भी इस रास्ते पर बढ़े थे। परमाणु हथियारों का दायरा और ज्यादा ना बढ़े, इसके लिए अमेरिका ने दूसरे देशों के साथ मिलकर परमाणु अप्रसार संधि की थी, यानी कि न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, और व्यापक प्रमाण में परमाणु परीक्षण पर प्रतिबंध भी लगाया था। और परमाणु परीक्षण ना करने की ट्रीटी यानी कि comprehensive nuclear test ban treaty CTBT भी बनाई थी। भारत, इजराइल और पाकिस्तान ने एनपीटी पर दस्तखत नहीं किए हैं, लेकिन भारत ने सीटीबीटी यानी कि comprehensive nuclear test ban treaty पर दस्तखत किए हैं, यानी कि भारत इस वक्त परमाणु परीक्षण नहीं कर रहा है। भारत की पहले नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी थी, यानी कि भारत पहले किसी भी देश पर परमाणु हमला नहीं करेगा, लेकिन कुछ वक्त से भारत को चीन और पाकिस्तान से परमाणु हमले का खतरा बढ़ा है, इसलिए भारत ने इस पॉलिसी में बदलाव करते हुए कहा है कि अगर भारत को किसी भी देश से परमाणु हमले का खतरा होगा तो भारत सीधे सीधे उस देश पर परमाणु हमला करेगा। भारत और पाकिस्तान के बीच अगर परमाणु युद्ध होता है तो भारत एक घंटे के अंदर अंदर पूरे पाकिस्तान को तबाह कर सकता है। फिर मिलेंगे देश और दुनिया की एक और नई खबर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।